Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. और आज हम डिस्कस कर रहे हैं ESE जो प्रीलिम्स हुआ था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का, उसका एक क्वेश्चन है नेटवर्क थ्योरी का या इलेक्ट्रिक सर्किट का बोल लीजिए। तो मैं बताता हूँ इसका जो आंसर क्या होगा। तो अगर आप क्वेश्चन देखेंगे ध्यान से तो इसमें कुछ बोला गया है कि consider the following statement regarding the reciprocity theorem. तो रेसिप्रोसिटी थ्योरम के रिगार्डिंग में हमसे पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है और कुछ ऑप्शन उन्होंने हमको दे रखे हैं। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट जो उन्होंने बोला गया है, in any passive linear bilateral network if a single voltage source Bx in branch X produce the current response I Y, मतलब कोई वोल्टेज सोर्स है और वो किसी ब्रांच बाई ब्रांच में क्या कर रहा है, करंट बाई प्रोड्यूस कर रहा है आई बाई, और वोल्टेज सोर्स है एक्स। उसके बाद ये बोल रहे हैं फिर हम इंटरचेंज कर देते हैं। अगर इनकी जो लैंग्वेज है आप ध्यान से समझोगे और इसको पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा, ये बोल रहे हैं कि हम इसको इंटरचेंज कर सकते हैं। ठीक है, जब हम इसको इंटरचेंज कर सकते हैं, इस लाइन को पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि हम दोनों को इंटरचेंज कर रहे हैं। ठीक है, और फिर रेस्पॉन्स निकाल रहे हैं करंट का दूसरा आई बाई। ठीक है, तो करंट आई वाई वाले में वोल्टेज सोर्स लगा रहे हैं और जहाँ वोल्टेज सोर्स लगा हुआ है वहाँ करंट का रेस्पॉन्स ले रहे हैं। तो ये एक्चुअल में रेसिप्रोसिटी थ्योरम का स्टेटमेंट है। ठीक है, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है लेकिन ये करेक्ट आंसर है, करेक्ट है, रेसिप्रोसिटी थ्योरम का स्टेटमेंट है। उसके बाद उन्होंने हमसे क्या पूछा है, अगर आप ध्यान से देखो तो उन्होंने हमसे पूछा है कि ये जो बोला है the interchange of ideal voltage source and ideal ammeter, ideal voltage source and ideal ammeter in any passive linear bilateral circuit will not change the ammeter rating. तो ये भी स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। क्यों? क्योंकि एमीटर जो हम सीरीज में लगाते हैं तो आप इंटरचेंज करोगे वोल्टेज सोर्स के साथ तो क्या रेटिंग जो है वो चेंज होगी? नहीं होगी। ठीक है, रेटिंग उसकी चेंज नहीं होगी। तो इन्होंने ऐसे ही बोला है circuit will not change the ammeter rating, तो बिल्कुल सही है। लेकिन जो स्टेटमेंट थ्री है ये गलत है, क्योंकि वोल्ट मीटर के बारे में उन्होंने हमको बताया है और वोल्ट मीटर पैरेलल में लगा होता है, तो पैरेलल में ये बोल रहे हैं रेटिंग चेंज हो जाएगी। आइडियल वोल्टेज जो वोल्ट मीटर है अगर वो आइडियल करंट सोर्स के साथ लगाओगे पैरेलल में, तो ये बोल रहे हैं अगर दोनों को इंटरचेंज करेंगे तो वोल्टेज रीडिंग चेंज हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है, रीडिंग चेंज नहीं होगी, क्योंकि पैरेलल में लगाओगे तो पैरेलल में वोल्टेज रिमेन्स द सेम। तो ये आंसर इसका गलत है। तो थर्ड जो है वो गलत है, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो वन और टू है। तो करेक्ट आंसर इसका बन रहा है वन और टू। तो बी जो ऑप्शन है वो एकदम करेक्ट है, one and two only. Okay, so next question में मिलते हैं, जब तक स्टे ट्यून्ड रहिए। Thank you very much.